उद्यपूर का रुकर है दरसल उद्यपूर चाकुकान में बड़ा आक्षिन देखने को बिला है मामले में सिक्षा विभाग ने बड़ी कारवाई की है जी आपको बता दे कि उद्यपूर भटियानी चोहटा की प्रधानच्वारिय इशा धर्मावत निलंबत कर दी गई है और विभाग ये जानच चलने तक निलंबन के आदेश जारी किये गई है बटियानी स्कूल के अध्यापक राकेश जारोली को भी एपियो किया गया है एप्योकर उद्यपूर के भैस रोडगर ब्लॉक में तबादला कर दिया गया है विभागे जाच के चलते एप्योकर उद्यपूर के सबसे दूरस्त भैस रोडगर ब्लॉक में ट्रांसफर किया गया सिक्षा मंत्री मदन दिलावर और निर्देशक आशेश मोदी के निर्देश पर ये बड़ी कारवाई हुई है ये बड़ा अक्षन है जाहित ओपर दस्वी क्लास के दो स्टूडेंस आपस में जगरते हैं एक चात चाकू सिवार करता है दूसर चात बिखालो चाता है चार दिन जिन्दगी और मौत से जंग लड़े के बाद आखिरकार दुर्भाविपूर इसकी मौत हो जाती है तो ये अक्षन लिये गए अब ये अक्षन जो है खास्त ओपर स्कूल के खिलाफ दिया गया है सिक्षा विभाग ने बड़ा आक्षन लिया ओधैपूर भटियानी चोहट्था जिस स्कूल में वार्दात हुई थी वहां की प्रिंस्पल इशा को निलंबित कर दिया गया है और ये बताया गया है कि जब तक विभागे जाच पूरी नहीं हो जाती है तब तक वो निलंबित रहेंगी इसके साथ साथ इसी स्कूल के अध्याफक है राते जारोली उनको भी एप्लियो कर दिया गया है अजमेर रेपकांड भी ऐसा घिनोना केस है जुसमें सिस्टम ने बेटियों की बज़ाए बलातकारियों की हिम्मत बढ़ाई अज में रेपकान डेश का सबसे बड़ा रेपकान है इस रेपकान में सौ से जाना स्कूली बच्चियों को ब्लाक मेल करके रेप किया गया गैंग रेप किया गया ये मामला इतना भयानक था कि छे से जाला बच्चियों ने बदनामे किर से खुदकुशी तक कर ली थी और कई परिवारों ने वो शहर ही छोड़ दिया था कई बच्चिया पागल खाने तक पहुँच गए और कई ने तो आज तक शादी ही नहीं की ये रिपॉर्ट देखिए देश का सबसे बड़ा सेक्स केंडल जिसमें सौ से ज़्यादा लड़कियों को शिकार बनाया गया 1992 के उस गैंगरे ब्लैक मेलिंग कांड के छे आरोपियों को आज अजवेर की बॉक्सो कोट में उम्रकैट की सजा सुनाई है और पांच पांच लाख रुपे का जुर्माना भी लगाया है 32 साल बाद जिन छे आरोपियों को आज उम्रकैट की सजा सुनाई गई है उनमें नफीस चिष्टी, जमीर हुसैन, सलीम चिष्टी, सोहिल गनी, मुंबई के एकबाल भाटी और इलाबाद निवासी नफीस उर्फ टार्जन को उम्रकैट की सजा सुनाई गई यह सबी आरोपिय अब हाई कोट में अपनी अपील दायर करेंगे चात्राओं के गैंग रेप और ब्लेक मेलिंग मामले में कुल 18 आरोपी थे जिनमें 9 को सजा सुनाई जा चुकी है एक आरोपी दूसरे मामले में जेल में बंद है एक स्विसाइड कर चुका है और एक फिलहाल फरार है अजमेर सेक्स केंडल की शिकार सौ से ज़्यादा लड़कियां बनी रिपोर्ट्स के मताबिक फारूप चिष्टी नामक शक्स ने प्राजस्थान के एक गर्ल्स कॉलेज में पढ़ने वाली लड़की को अपना निशाना बनाया फारूप ने लड़की के साथ रेप किया और उसकी अशलील तस्वीर खीच ली उन्हीं तस्वीरों को दिखा कर फारूप ने उसे ब्लैक मेल किया और लड़की से अपनी सहेलियों को फार्म हाउस पर लाने के लिए कहा पिर एक के बारे कई लड़कियां इस जाल में फस्ती चली गई फारूप और उसका गिरोओ ज्यादा तर हिंदू लड़कियों को अपना निशाना बनाता था इस सेक्स केंडल में कई बड़े अधिकारियों से लेकर नेता भी शामिल थे आरोप ये भी है कि पुलिस को जब इस बात की भनक लगी तो दंगे भड़कने के डर से पुलिस ने एक्शन ही नहीं लिया क्योंकि फारूप चिष्टी नफीस चिष्टी और अनवर चिष्टी समेत गिरोओ के कई लोग यूथ कॉंग्रेस के सदस्य थे और अजमेर शरीफ दरगहा से भी इनका जुडाव था साल 1992 में जब एक अख़बार ने इस सेक्स स्केंडल का खुलासा किया तो पूरे देश में भूचा ला गया कुछ लड़कियों ने इज़द बचाने के लिए आत्म हत्या कर ली तो कई लोग इस सेक्स स्केंडल के खिलाफ सड़कों पर उतर आए इस केस में 104 लोगों ने गवाही दी तीन पीडित लड़कियां अपने बयान पर आखिर तक डटी रही कोर्ट ने आज 208 पेज का फैसला सुनाया जिसमें 6 आरोपियों को उम्रकैट की सजा सुनाई गई है लगबग 32 साल बाद में जाके फैसला आया है और अब्यूपियर्ण जो है उसमें अपरात करने के बाद में है यहां से फरार हो गए थे कुछ लोग तो भारत से बाहर चले गए थे इस वज़े से इसमें लगा और बाद में एक स्टेटिजी के तरह एक एक अब्यूपता आता गया और उसके बाद में पुने विचारन किया गया इसलिए काफी लंबा समय जो है वो विचारन में लग ग